इन देक्स पंठी डूट ऑफ अपने को बाताना है और बायनोमियल कोफीशेंट का रिस्यू क्या की बन है अगर अपने रिस्यो से तो रिस्यो नहीं बुलाहे कि- T4 के coefficient और T3 का जो coefficient होगा इसका ratio इन्होंने क्या बोला है 10 by 3 given है और binomial expansion अगर आपन देखे यह given है root of a plus 1 upon square root of 3a इसकी power क्या है यहाँ पर इसके लिए power है यहाँ पर n ठीक है तो इसके लिए मैं general term लिखता हूँ पहले ठीक है तो इसके लिए अगर मैं general term लिखो तो ठीक है त general term t r plus 1 लिखते हैं और यह होता है ncr और यह आजएगा root of a की power क्या आजएगा यहाँ पर n-r और यहाँ पर आजएगा 1 upon root 3a 1 upon root 3a की power क्या जएगा यहाँ पर r तो इसके लिए general term होगा ठीक है तो अगर मैं यहाँ यहाँ पर r की value क्या put करूं r की value क्यर मैं 3 put करों ठीक है तो अगर मैं यहाँ पर r की value 3 put करों यह value क्या जएगा t4 होगा ठीक है न c3 और यहाँ पर t3 आएगा और यहां पर इसकी value हो जाएगे nc2 और यहां पर root of a की power क्या जाएगा n-2 upon 1 upon root of 3a की power क्या जाएगा यहां पर 2 ठीक है अब इसके coefficient का ratio अगर मैं बोलो t4 का coefficient क्या होगा t4 के लिए binomial coefficient क्या होगा यहां जाएगा nc3 और t3 के लिए binomial coefficient क्या होगा nc2 और इसकी value क्या गिवने यहां पर 10 by 3 ठीक है यह यहां पर गिवना ठीक है अब अगर मैं इसकी value को solve करूंगा यह क्या लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है n factorial upon यहां जाएगा 3 factorial into n-3 factorial और nc2 को गवर मैं उपन करती है यहा अब अगर मैं यहां से value देखू तो यह n factorial से n factorial cancel होगा और अगर मैं 2 factorials को cancel करो तो यहां पर 3 आएगा और n-3 factorials को cancel करो तो यहां पर क्या जाएगा n-2 और यहां अगर आपन डिनोमेटर में देखे तो यह 3 से 3 cancel होगा तो फाइनल एक्वेशन बचेगा n-2 is equals to 10 और n के value क् 12 ठीक है अब लोने बूल आके 5th term ठीक है तो 5th term मतलब T5 ठीक है 5th term मतलब T5 त 5 मिन्स T5 मिन्स R के value पन क्या पूट करेंगे 4 T5 मिन्स R के value 4 पूट करें तो यहां गा n-n के value क्या है 12 तो मैं यहां पर 12 की value पूट कर दो तिया ज़एका 12C4 और यहां पर आजएगा root of A की प अब अपन इसकी वैलू को solve करते हैं तो यह क्या जगा 12C4 इन्टू यह जगा अपने बस A की पावर 4 इन्टू यह जगा 1 अपन इसकी वैलू कर अपन देखे तो रूट 3 की पावर 4 क्या जगा यहां पर यह जगा 9 और यह क्या जगा यहां पहीं यहां पहीं आजेगा एजगा एस्क्वार ठीक है यहां से बिसीग लिए अगर मैं वाल्यू देखऊं थिहा जगा A2 upon nine times of 12C4 अब 12C4 की वैल्व यहां पे सिंप्लिफाय करना आते हैं जागा A square by 9 ठीक है 12C4 की वालु देखोती है जागा 12 into 11 into 10 into 9 into 8 factorial इसको लिख रखते हैं divided by यह वालु आ जागा 8 factorial into 4 factorial को लिखूंगा मैं 4 into 3 into 2 into 1 8 factorial से 8 factorial कैंचल होगा 4 3 जा 12 12 से 12 कैंचल होगा 2 से अगर में इसको कैंचल करती है 5 आएगा और यह 9 से यह 9 कैंचल हो जागा 11 into 5 क्या जागा यहां पर यह 55 और यह A square तो यहां पर अगर अगर आपन देखे तो T5 के वैलू कहा गई 55 A square option 4th is the right answer कैंचल है